हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक सब्जी की रेसिपी। आज हम भरवा bhindi बनाएंगे। सूखी सब्जियों में भरवा सब्जियाँ सभी को बहुत ही पसंद आती है और ये सब्जियाँ दो दिन तक रखकर भी खाई जा सकती है और जल्दी से ख़राब भी नहीं होती। जनरली हम भरवा bhindi बनाते हैं तो उसमें हम एक एक bhindi को स्टफ़ करके बाद में बनाते हैं, तो वो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। आज मैं आसान तरीके से सब्जी बनाने वाली हूँ, वो भी घर में रही हुई चीज़ों से, तो आपको बहुत ही पसंद आएगी। आप एक बार ये Bhindi Masala घर पे बना के ज़रूर ट्राई करें। तो चलो शुरू करते हैं। bhindi की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 300 ग्राम bhindi ली है। इसके लिए एक्चुअली छोटी वाली bhindi लेनी है। मुझे यहाँ पे छोटी वाली bhindi नहीं मिली है तो मैंने बड़ी वाली ली है और उसको इस तरह से कट करना है। अगर ये इजीली कट हो रही है तो समझ जाना है कि ये bhindi है वो एकदम फ्रेश है और सब्जी के लिए परफेक्ट है। तो इसे हमें दोनों साइड से थोड़ा सा कट कर लेना है और हमें बीच में से इस तरह से कट लगाएंगे। अगर आपको छोटी वाली bhindi ना मिले तो बड़ी वाली bhindi को बीच में से काट कर ले लें। तो ऐसे ही मैंने सारी bhindi को कट कर लिया है। मार्केट से bhindi लाने के बाद इसे अच्छे से धो लेना है और एक कॉटन के कपड़ों से उसे पोंछ लेना है। तो सबसे पहले हम तेल गरम करने के लिए रख देते हैं। तेल गरम हो रहा है तब तक हम एक मसाला रेडी कर लेते हैं। मसाला बनाने के लिए एक खलबत्ते में हमें लहसुन लेना है। मैंने यहाँ पे चार से पाँच लहसुन की बड़ी कलियाँ ली है। अगर छोटी साइज़ की है तो आठ से दस लेनी है। और इसी के साथ काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लेंगे। मैं यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून ले रही हूँ। ये दोनों को अच्छे से कूट लेंगे और अब एक प्लेट ले लेंगे और प्लेट में ये कुटी हुई लहसुन की चटनी डाल देंगे। लगभग दो टेबल स्पून जितनी चटनी रेडी होगी। यहाँ पे मैंने रोस्टेड मूंगफली को चिली कटर में क्रश कर लिया है और उसका कोर्स पाउडर रेडी किया है। फाइन पाउडर रेडी नहीं करना है। ये मैं तीन टेबल स्पून ले रही हूँ। धनिया जीरा का पाउडर लेंगे दो टेबल स्पून। स्टफ्ड सब्जी में धनिया का पाउडर हमेशा थोड़ा ज़्यादा डालें। एक टीस्पून हल्दी का पाउडर ऐड करें और स्वाद के अनुसार नमक डालें। आधा टीस्पून हींग डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो टेबलस्पून बेसन की सेव ली है। इसको भी मैंने चिली कटर में क्रश कर लिया है। आपके घर में कोई भी सेव, गांठिया या तो नमकीन रही है, इसको आप ले सकते हो। और एक टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आप शक्कर डालना चाहते हैं तो एक से दो टीस्पून डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे नहीं डाली है। अब ये सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लहसुन की चटनी है वो अच्छे से मिक्स ना हो जाए तब तक बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ये वाला जो मिक्सचर है इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के रेफ्रिजरेट कर सकते हो। एटलीस्ट पंद्रह दिन तक ये मसाला अच्छा रहेगा। इस तरह से आप कोई भी स्टफ्ड सब्जी बनाओ, जैसे आलू, बैंगन या तो करेला, इसमें ये मसाला यूज़ करके बना सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला ली है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप बारीक कट किया हुआ धनिया, उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। तो ये हमारा मसाला बनके रेडी हो गया है।
तो अभी मसाले को रख देते हैं साइड पर, उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और एक साइड तेल भी हमारा गर्म हो गया है तो bhindi को हम दो पोर्शन में फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए, इसके बाद ही bhindi को डालना है। थोड़ी देर के लिए ऐसे ही आपको उसे फ्राई करना है मीडियम टू हाई फ्लेम पर। जब हम शादियों में या तो कोई भी फंक्शन में जाते हैं और भरवा bhindi खाते हैं तो वो लोग एक एक bhindi को स्टफ़ करके नहीं सब्जी बनाते, क्योंकि इतना टाइम भी नहीं रहता। थोड़ी देर के बाद गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और थोड़ी थोड़ी देर में चलाते जाएंगे और उसे अच्छे से पका लेंगे। इसे फ्राई करने के लिए चार से पाँच मिनट हो जाता है। हमने यहाँ पर bhindi को बीच में से स्लिट करके लिया है। आप bhindi के दो टुकड़े करके भी ये सब्जी बना सकते हैं। ये bhindi हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है, हमने चेक भी कर लिया है। तो अब उसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी की जो bhindi बची है उसको भी फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा दूसरा बैच भी बन के रेडी हो गया है, इसे भी बाउल में निकाल लेते हैं। और हमने जो मसाला बना के रेडी किया था वो bhindi के ऊपर डाल देते हैं और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अब हम क्या करेंगे, गरम तेल जो जिसमें हमने bhindi को फ्राई की थी उसी में से दो टेबलस्पून तेल लेकर bhindi के ऊपर डाल देना है। तो गरम तेल ही लेना है, वो बात का भी आप ख्याल रखें और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देखिए हमारी सब्जी रेडी हो गई है। सब्जी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अगर आप ज़्यादा तेल वाला खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा तेल भी उसके ऊपर डाल सकते हैं, पर यह बात का ध्यान रखना है कि तेल गर्म होना चाहिए। अभी उसके ऊपर हम स्प्रिंकल करेंगे सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल स्प्रिंकल करने से वो लुक में भी अच्छे लगते हैं और खाने में भी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे हमारी मज़ेदार सब्जी बनके रेडी हो गई है। बिना तामझाम झटपट से और स्वाद में एकदम बेहतरीन लाजवाब मसाला bhindi बनके रेडी हो गई है। आप इसे रोटी, पूरी या तो नान के साथ एंजॉय कर सकते हैं। साइड डिश के लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। आप ज़रूर से बनाएं, सबको बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको मेरा यह मसाला bhindi की रेसिपी का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ एक ऐसी आसान और टेस्टी रेसिपी के साथ। Till then take care and thanks for watching.